हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज रहीमदास जी का एक दोहा पढ़ा रही हूँ, तो चलो मैं शुरू करती हूँ। छिमा बड़न को चाहिए छोटन को उत्पात, का रहीम हरि को घट्यो जो भृगु मारी लात। सबसे पहले शब्दार्थ देख लीजिए। छिमा मतलब क्षमा और बड़ेन को मतलब होता है बड़े, छोटन मतलब छोटे, उत्पात का मतलब होता है शरारत, हरि भगवान विष्णु, घटे मतलब कम होना और भृगु भृगु ऋषि। तो मैं इसका भावार्थ बता देती हूँ। रहीमदास जी कहते हैं कि बड़े व्यक्तियों को क्षमाशील होना चाहिए क्योंकि क्षमा करना उनका बड़प्पन है, जबकि शरारत और उद्दंडता करना छोटों को ही शोभा देता है। बड़े व्यक्तियों का बड़प्पन क्षमा करने से छोटा नहीं होता। जिस प्रकार भृगु ऋषि ने विष्णु जी की छाती पर पैरों से प्रहार किया तो विष्णु जी ने उन पर क्रोध न करके चिंता व्यक्त की कि उनके पैरों में चोट तो नहीं लगी। इस प्रसंग से विष्णु जी का प्रभाव कम नहीं हुआ। उन्होंने भृगु ऋषि को क्षमा कर दिया। विष्णु जी की उदारता के कारण ही वे नारायण कहलाए जाते हैं। धन्यवाद।